नमस्कार दोस्तों इश्वर सदाव आपका बला करें और आपके छोल्या इश्वर के आश्रबात से हमेशा भरी रहें तो दोस्तों आज बात करेंगे उंगलियों के पोरों के बारे में देखे हमारे जो हाथ की उंगलिया होती है मारा राता है कि सबसे जादा समवेधन शील हिश्चा जो होता है शरीर का वो होता है क्योंकि जितनी भी नर्वस है वो इनसे जुड़ी होती है और खासकर जो अग्र भाग होता है कहते हैं कि जीवन शक्ती भी इसी भाग से हमारे श प्रवेश करती है उमलियों के जो अग्र भाग होते हैं अर्थात जो इनका आगे का हिस्सा जो होता है इनके सिरे देखना चाहिए इससे बहुत ज़ादा अंतर आता है व्यक्ति की व्यक्ति तुपे अगर हम देखें कि यदि किसी व्यक्ति की जो यह टिप है वो चौड़ी है चप्टी है या थोड़ी वरगा कार है तो ऐसे लोग जादा वहवारिक होते हैं, जादा शक्तिशाली होते हैं, लेकिन जिन लोगों की ये जो टिप होते हैं, वो बहुत नुकीले होते हैं, तो जो ऐसे लोग होते हैं, ये लोग वहवारिक कम होते हैं, जिग्यासू बहुत होते हैं, नई चीजों को जानने का इनक कि लिट्रेचर आर्ट्स इसमें यह जादा सफल होते हैं अब बात करेंगे उंगलियों के फैलाव की देखे एक बात ध्यान रखेगा जिस व्यक्ति का जो हाथ है वो अगर उंगलियां अंदर की और मुड़ती हैं तो ऐसे व्यक्ति के लिए थोड़ा भाग्या आप कह सकते क अमसाथ देता है लेकिन जब आप अपना हाथ फैलाएं और जो उंगलियां हैं वो बाहर की ओर जाएं तो निश्चित रूप से ऐसा व्यक्ति जरूरत के हिसाब से अपने आपको ढाल लेता है परिस्थितियों में अपने आपको अर्जस्ट कर लेता और ऐसा व्यक्ति जि फारि जी शई ना इनकी लंबाई भी ग्येसी होती है हर व्यक्ति के हाथ की जो उंगलियों के पोर है अलग-Alग होते हैं अब देखा जाए कि यदि आपकी जांथ कि जो हाथ की जो सबसे पहला जो पौर है ये ये लंबे है Australians आप कह सकते हैं बड़े हैं जादा, तो ऐसे लोग जो होते हैं थोड़ा सा भावुकता में काम जादा करते हैं, मानसिक विश्यों में ये जादा केंदित होते हैं, मतलब मानसिक रूप से जादा सचेत होते हैं, मानसिक कामों को करने में जिसमें आपका दिमाग यूज होता ह बहुत इनको अच्छा लगता और ये उसी काम को करना ज्यादा पसंद करते हैं, जिसमें माइन का प्रॉपर यूज हो, इसके अलावा यदि ये पोर मोटा हो जाए, मतलब बड़ा भी हो और मोटा भी हो जाए अन्य पोरों के मुकाबले, तो व्यक्ति के अंदर भाव की मातरा को बताता है, व्यक्ति बहुत ज्यादा यदि पोर मोटा हो जाए तो व्यक्ति ज्यादा भावुक और ज्यादा आवेशी हो जाता है, यदि ये पोर बड़ा भी हो और मोटा भी, अब बात करेंगे दूसरे पोर की, देखें इस पोर के बाद जो आपका दूसरा प यवके चिनोतर कितनी बार ये मैंने देखा है कि लोगों के ये फालंज होता है तरह से उंगलिया हो जाती हैं तो ये जो जो फालंज होता है उस तरह को ये बताता है कि व्यक्ति की पुलق compression बुद्धी है मतलब आप कह सकते हैं कि जो काम करने का उसका तरीका है वह बहुत अच्छा होता है विहवार कुशल होते हैं विहवारिक्ता बहुत होती है और ऐसे लोग धन कमाने में बहुत ज़्यादा इंट्रेस्स सकते हैं धन के प्रती लालसा भी उते और धन के लिए प्रयास भी बहुत करते हैं और जितना अगर इस तरह से यव के चिन बन रहे हैं तो निश्चित रूप से व्यक्ति काफी उसके पास धन होता है और यदि एक से जाधा पूर बन रहे हैं सेकेंड फैलंज पे तो यह बताता है कि व्यक्ति बहुत व्यवारिक है और व्यक्ति का जो जीवन का मुख्यों देश है वो है अधिक से अधिक धन कमाना लेकिन इसमें भी भात ध्यान रखे कि हाथ यह बाहर की ओर फैल रहा है तो निश्चित रूप से ऐसा व्यक्ति धन कमाने में काफी सफल होगा और काफी व्यक्ति व्यवसाय और नौकरी में भी लोग इनसे संतुष्ट रहते हैं लोग इन्हें पसंद करते हैं ऐसे लोगों को और ऐसे लोग एक अच्छा समाजिक जीवन भी जीते हैं अब बात करेंगे तीसरे पोर की देखे यदि आपकी जो उंगली है उसको ये तीसरा पोर यदि बड़ा हो लंबा हो लेकिन पतला हो तो ऐसे व्यक्ति बहुत ज़ादा पैसे कमाने के लिए लालश नहीं देखते हैं परन इनके जीवन का जो मुख्यों देश होता है अच्छे से खाना पीना सोना जीवन को अच्छे ढंग से जीना ये इनको अच्छा लगता है मतल इन यही उंगली यदि इनके थोड़ी मोटी भी हो नीचे से तो ऐसे लोग कुछ जादा ही आमोद प्रसंद हो जाते हैं मतलब आप कह सकते हैं कि इन लोग का फिर जीवन सरफ खाने पीने भो विलास आमोद प्रमोद में ही बीटता है तो ये निचला पूर यदि बहुत मो परच करने का उसको बहुत इंट्रेस्ट होता है लेकिन हमेशा याद रखिए कि हाथ की उंगल्या यह दि बाहर के और फैलती है तो वह ज्यादा शुब होती है ऐसा व्यक्ति अडेप्टिबल होता है मतलब जो भी परिस्तित्या होती है उसमें ढलना जानता है चीजों को म अपनी महनत से अपनी तरक करता है तो दोस्तों आशा करती हूं आपको हमारी आज की दि जानकारी पसंद आई होगी ऐसे ही प्रमुक विष्यों के साथ और पामिस्टिकी बहुत सारी जानकारियों और कुंडली से रेलेटेड बहुत सारी चीज़ों के साथ फिर मिलेंगे यदि आप अपने कुंडले अनल्सिस करवाना चाहते हैं, तो आप हमें इंस्ट्राग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, वहां हम आपकी कुंडले भी अनलाइस कर सकते हैं, तो दोस्तों आशा करती हूँ, आपको हमारी आज की दिवी जानकारी पसंद आई होगी, ऐसे रोचक जान कारी क्लिक रिप्प्याप हमारे चानल को लाइक, सब्सक्रेब और शेयर अबस्षी करें, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार कर mająा उनलाइस कर दिजका घूजंड़ पसक判े हैं, तो दोस्तों आशा के रिकसा कार दिवी सो नमस्कारी आपको Вас दिवीर क Oke, और यंद आऊ prix काैं, चानलाइस, आहाएंग, सब्सक्रेदा जा एक और दिवारे की साill हैב मार leverage